हेलो एवरीवन, मैं हूं ऋषभ और हमारे चैनल kamao din raat में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आपको Diwali lights manufacturing business या फिर आप उसे String Lights बोल सकते हो या क्रिसमस लाइट्स बोल सकते हो, उसके मैं manufacturing business के बारे में बताऊंगा। तो ये जो दिवाली लाइट्स है, String Lights, क्रिसमस लाइट्स जिसे हम बोलते हैं, इसे लोग बहुत यूज करते हैं, चाहे दिवाली हो, क्रिसमस हो, न्यू ईयर हो या फिर फंक्शन हो, पार्टी हो, इन लाइट्स को बहुत यूज किया जाता है। सभी जगह इसे डेकोरेशन के लिए हम यूज करते हैं और इसकी सेल भी बहुत ज़्यादा होती है। तो इस वीडियो में मैं इन लाइट्स के manufacturing business के बारे में बताऊंगा कि आप खुद की एक कैसे मैन्युफैक्चरिंग यूनिट सेट करके इन लाइट्स को बना सकते हो और कैसे आप सेल कर सकते हो, कौन-कौन सी मशीन्स की आपको ज़रूरत पड़ेगी, आपको कौन-कौन से रॉ मटेरियल्स की ज़रूरत पड़ेगी, आपको कितने इन्वेस्ट करना होगा, सभी डिटेल्स मैंने इस वीडियो में बताया है। तो अगर आप एक successful Diwali lights manufacturing business start करना चाहते हो तो ये वीडियो आप लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को भी लाइक जरूर कीजिएगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि आप इस बिजनेस को कैसे स्टार्ट कर सकते हैं। तो आप इस बिजनेस को बिना मशीन्स का भी स्टार्ट कर सकते हैं। आप बिना मशीन्स का भी manually Christmas light, Diwali light बना सकते हैं, लेकिन इसमें आपको मेहनत ज़्यादा करना पड़ेगा और इसमें हो सकता है क्वालिटी भी उतनी अच्छी ना हो जितनी अच्छी आप एक मशीन से बना सकोगे दिवाली लाइट्स। तो हम सबसे पहले मशीन्स की बात करेंगे। तो अगर आप एक अच्छा खासा बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हो, बहुत ही बड़े लेवल पे बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हो, बहुत ही ज़्यादा दिवाली लाइट्स आप बना के सेल करना चाहते हो, एक्सपोर्ट भी कर सकते हो आप ये लाइट्स को बाहर, ठीक है। तो आपको किन किन मशीन की जरूरत पड़ेगी? तो मशीन्स में सबसे पहले आपको automatic LED string light making machine की जरूरत पड़ेगी, जो कि आपको इंपोर्ट करना पड़ेगा चाइना से, क्योंकि चाइना में ही इन मशीन्स की मैन्युफैक्चरिंग होती है, इन मशीन्स की सेलर्स वहीं पर है, ठीक है। आपको वहां से इनको इंपोर्ट करना पड़ेगा। इंडिया में भी कुछ सेलर्स होंगे जो कि चाइना से ही इंपोर्ट करके यहाँ सेल करते हैं, तो आप खुद से भी चाइना से इंपोर्ट कर सकते हो और आपको अलीबाबा डॉट कॉम पर इन मशीन्स के मैन्युफैक्चरर से कॉन्टैक्ट करना होगा और आपको इम्पोर्ट करना होगा। उसके बाद जो सेकंड मशीन है वो है वायर ट्विस्टिंग मशीन या क्रिसमस लाइट ट्विस्टिंग मशीन। तो आपको इस मशीन की भी जरूरत पड़ेगी वायर ट्विस्ट करने के लिए, जब आपका स्ट्रिंग लाइट बन जाएगा तो उसको ट्विस्ट करने के लिए, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं रॉ मटेरियल्स की। तो रॉ मटेरियल्स में सबसे पहले आपको चाहिए होगा LED लाइट बल्ब्स, जो कि आपको three M M, four M M, five M M या एट एम एम का चाहिए होगा String Lights बनाने के लिए, ठीक है। उसके बाद आपको वायर चाहिए होगा, जिस भी कलर का आप String Lights बनाओगे उस कलर का आपको वायर चाहिए होगा। उसके बाद आपको लिक्विड फ्लक्स चाहिए होगा और उसके बाद आपको एक्रेलिक स्लीव चाहिए होगा और लास्ट में आपको पाउच और बॉक्सेज भी चाहिए होगा पैकेजिंग करने के लिए। तो हम नेक्स्ट बात करते हैं एरिया रिक्वायरमेंट की। तो मिनिमम आपको six hundred to seven hundred square feet area इस बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए चाहिए होगा, ठीक है। हम नेक्स्ट लाइसेंस और रजिस्ट्रेशन की बात करते हैं। तो लाइसेंस और रजिस्ट्रेशन में आपको जीएसटी रजिस्ट्रेशन, ट्रेड लाइसेंस और उद्यम रजिस्ट्रेशन आपको चाहिए होगा। अब हम नेक्स्ट सेल्स की बात करते हैं कि आप कहां कहां सेल कर सकते हो। तो सबसे पहले आप होलसेलर्स और डिस्ट्रीब्यूटर्स को सप्लाई कर सकते हो। जो भी String Lights, दिवाली लाइट्स के सप्लायर्स हैं, होलसेलर्स हैं, आप उनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो, आप उनको सप्लाई कर सकते हो बहुत ही कम रेट में। और ये जो होलसेलर्स और डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं, ये लाइट वो आपसे बल्क में खरीदेंगे। उसके बाद आप खुद भी डायरेक्ट रिटेल स्टोर्स में या फिर ऑनलाइन भी आप सेल कर सकते हो। उसके बाद इन लाइट्स को आप इंडिया के बाहर एक्सपोर्ट भी कर सकते हो, क्योंकि इंडिया के बाहर भी इन लाइट्स को बहुत ही ज़्यादा यूज़ किया जाता है, ठीक है। चाहे क्रिसमस हो, न्यू ईयर हो, पार्टी हो, इंडिया के बाहर भी इन लाइट्स को बहुत ही ज़्यादा यूज़ किया जाता है। तो आप इंडिया के बाहर इन लाइट्स को एक्सपोर्ट करके अच्छा खासा प्रॉफिट भी कमा सकते हो। तो आप अली बाबा पे, अली एक्सप्रेस, ग्लोबल सोर्सेज पे अपने प्रोडक्ट्स को लिस्ट करके इंडिया के बाहर एक्सपोर्ट कर सकते हो। तो अब हम लास्ट में इन्वेस्टमेंट की बात करेंगे, तो आपको टोटल कितना इन्वेस्ट करना होगा इस बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए। तो सबसे पहले हम इनिशियल इन्वेस्टमेंट की बात करेंगे। तो इनिशियल इन्वेस्टमेंट में सबसे पहले आपको मशीन खरीदना होगा। तो मशीन में आपको टोटल आठ से दस लाख रुपए लग जाएंगे। उसके बाद आपको रॉ मटेरियल्स खरीदना होगा, तो रॉ मटेरियल में आपको एक लाख तक लग सकता है। उसके बाद आपको स्पेस एक रेंट करना होगा। अगर आपके पास खुद का स्पेस नहीं है तो आपको स्पेस रेंट करने के लिए हो सकता है सिक्योरिटी डिपॉजिट देना पड़े। तो सिक्योरिटी डिपॉजिट में आपको कहीं भी बीस से पचास हज़ार, एक लाख तक देना हो सकता है। उसके बाद आपको लाइसेंस लेना पड़ेगा, तो लाइसेंस के लिए आपको पाँच हज़ार से दस हज़ार तक देना पड़ सकता है। और प्लस आपको एक अपने कंपनी के नाम पे, अपने बिजनेस के नाम पे एक इलेक्ट्रिक कनेक्शन भी लेना पड़ेगा। अब लास्ट में वर्किंग कैपिटल की बात करते हैं, तो मंथली आपको कितना खर्च करना होगा इस बिजनेस को रन करने के लिए। तो सबसे पहले आपको रेंट देना पड़ेगा। अगर आपने एक स्पेस रेंट किया है तो वहाँ का आपको रेंट पे करना पड़ेगा। उसके बाद आपने जितने भी स्टाफ रखे हैं उन सभी की सैलरी देनी पड़ेगी आपको मंथली, प्लस आपको रॉ मटेरियल्स भी खरीदना पड़ेगा और प्लस आपको इलेक्ट्रिक बिल भी पे करना पड़ेगा। तो दिवाली लाइट्स या फैंसी String Lights, इसकी बिजनेस बहुत ही अच्छी है। आप इन लाइट्स की manufacturing business स्टार्ट करके बहुत ही अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हो। आप इन लाइट्स को इंडिया में भी सेल कर सकते हो, इंडिया के बाहर भी इन लाइट्स को एक्सपोर्ट कर सकते हो। और इन लाइट्स को सभी जगह यूज़ किया जाता है। हर साल इन लाइट्स को लाखों करोड़ों में सेल होती है। तो आप भी इसकी बिजनेस स्टार्ट करके अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हो। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को भी लाइक जरूर कीजिएगा। Thank you.